NFOs यानी new fund offers mutual funds में इन्वेस्टमेंट का एक अच्छा तरीका है, लेकिन इसके बारे में कई इन्वेस्टर्स का मानना है कि NFOs में इन्वेस्ट करना अंधेरे में तीर चलाने जैसा है। इसके पीछे उनके कई तर्क होते हैं, जैसे किसी NFO का पास्ट ट्रैक रिकॉर्ड नहीं होता, मार्केट के हाई वैल्यूएशंस के समय NFOs का लॉन्च होना, या फिर IPO को NFO से ज्यादा प्रॉफिटेबल मानना। लेकिन सही मायनों में ऐसा नहीं है। NFOs में इन्वेस्टमेंट्स करने के अलग ही Benefits हैं। और क्या है ये Benefits, इस वीडियो में हम आपको यही जानकारी देंगे। नमस्कार, मैं हूं मनीष तनेजा और आप देख रहे हैं ZFunds। ZFunds जहां है आपकी इन्वेस्टमेंट्स सही और आसान। ZFunds जहां आप कर सकते हैं डेली SIP। जी हां, जब हम कमाते रोज हैं, खर्चते रोज हैं, बचाते रोज हैं, तो क्यों ना रोज निवेश करें। आज ही ZFunds app download करें और 11 mutual funds की 500 से भी ज्यादा स्कीम्स में इन्वेस्ट करके थ्रू अ डेली SIP शुरू करें अपनी इन्वेस्टमेंट्स की जर्नी को। ZFunds जहां है आपकी इन्वेस्टमेंट्स सही और आसान। क्या NFOs में इन्वेस्टमेंट्स फायदेमंद है? ये जानने से पहले आपको ये जानना जरूरी है कि NFO होता क्या है और ये IPO से किस तरह से अलग है। एसेट मैनेजमेंट कंपनी यानी म्यूचुअल फंड कंपनी जैसे कि HDFC mutual fund, ICICI mutual fund, SBI mutual fund जब कोई नई स्कीम लॉन्च करती है सब्सक्रिप्शन के लिए तो उसे NFO कहा जाता है। NFO यानी न्यू फंड ऑफर, यानी एक नई म्यूचुअल फंड स्कीम में अब आप पैसा इन्वेस्ट कर सकते हैं। NFO investors का पैसा, अगर ये इक्विटी म्यूचुअल फंड का NFO है, शेयर बाजार में इन्वेस्ट होता है और जैसे जैसे ये पैसा ग्रो करता है इन्वेस्टर्स का पैसा भी ग्रो करता है। सेबी के रूल्स के मुताबिक NFO अधिकतम 15 दिन के लिए ओपन रह सकता है, यानी जब स्कीम का NFO आता है तो इन्वेस्टर्स के पास समय होता है 15 दिन में इसे सब्सक्राइब करने का। NFOs दो तरह की म्यूचुअल फंड स्कीम्स के होते हैं, open ended mutual fund schemes और क्लोज्ड एंडेड म्यूचुअल फंड्स। किसी open ended mutual fund scheme में इन्वेस्टर्स NFO पीरियड के दौरान और उसके बाद भी इन्वेस्ट कर सकते हैं, यानी इस तरह की स्कीम में आप कभी भी इन्वेस्ट कर सकते हैं और कभी भी इस स्कीम से एग्जिट कर सकते हैं। जबकि closed ended mutual fund schemes में इन्वेस्टर्स केवल NFO पीरियड के दौरान ही इन्वेस्ट कर सकते हैं। क्लोज्ड एंडेड स्कीम यानी फंड मैनेजर डिसाइड करते हैं कि इन्वेस्टर्स कब पैसा इन्वेस्ट कर सकते हैं, कब इस म्यूचुअल फंड स्कीम से पैसा निकाल सकते हैं। NFOs actively managed mutual fund schemes के भी होते हैं और passively managed mutual fund schemes के भी होते हैं। एक्टिवली मैनेज्ड स्कीम्स और पैसिवली मैनेज्ड स्कीम्स यानी इंडेक्स फंड्स के बारे में अधिक जानकारी के लिए इन टॉपिक्स पे बनाए गए हमारे वीडियोस को जरूर देखें। इन वीडियोस के लिंक आप पाएंगे इस वीडियो के एंड में। ये तो बात हुई NFO की। अब बात करते हैं IPO की। IPO यानी इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग। जब किसी कंपनी के प्रमोटर्स अपनी कंपनी को ग्रोथ कैपिटल के लिए शेयर बाजार में लाते हैं तो इस शेयर ऑफरिंग को IPO कहा जाता है। आइए अब देखते हैं NFO और IPO किस तरह से अलग। IPO में रिटेल इन्वेस्टर्स के लिए एक सीमित संख्या के शेयर्स इश्यू किए जाते हैं, यानी IPO में इन्वेस्टर्स को लिमिटेड शेयर्स ही परचेज करने का मौका मिलता है, जिस कारण से कई बार रिटेल इन्वेस्टर्स को आईपीओ में शेयर का एलोकेशन ही नहीं मिलता। आईपीओस डिमांड और सप्लाई पे काम करते हैं। आईपीओ में शेयर ना मिलने की सबसे बड़ी वजह होती है भारी डिमांड। जब रिटेल इन्वेस्टर्स की ओर से परचेज की डिमांड बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है और क्योंकि शेयर्स की सप्लाई लिमिटेड होती है, इसलिए रिटेल इन्वेस्टर्स को आईपीओ में शेयर की एलोकेशन नहीं मिलती। जबकि open ended mutual fund schemes के NFOs में ऐसा नहीं होता। जैसे जैसे इन्वेस्टर्स की संख्या बढ़ती जाती है, म्यूचुअल फंड यूनिट्स की संख्या भी बढ़ती जाती है। इसलिए एनएफओ इन्वेस्टर्स को कभी ये समस्या नहीं होती कि उन्हें यूनिट्स अलॉट ना हो, यानी एनएफओ में इन्वेस्टमेंट है यूनिट अलॉटमेंट की गारंटी। आइए अब NFOs में इन्वेस्ट करने के कुछ Benefits देख लेते हैं। सबसे पहले एक नई इन्वेस्टमेंट स्ट्रैटेजी। कोई भी म्यूचुअल फंड हाउस जब किसी स्कीम का एनएफओ लेकर आता है तो उसका उद्देश्य होता है एक नई इन्वेस्टमेंट स्ट्रैटेजी या एक नए थीम में इन्वेस्ट करना। जी हाँ, आपने देखा होगा पिछले कुछ महीनों में innovation fund, business cycle funds, multi cap funds, large cap fund, mid cap funds के NFOs आए हैं। यानी ये म्यूचुअल फंड हाउसेज एक नई कैटेगरी में या तो लोगों का पैसा इन्वेस्ट करवाना चाहती हैं या कोई नई इन्वेस्टमेंट स्ट्रैटेजी में निवेशकों को पार्टिसिपेट करवाना चाहती हैं। NFOs का एक दूसरा फायदा होता है नए नए इन्वेस्टमेंट थीम्स। भारत में कैपिटल मार्केट्स और भारत की अर्थव्यवस्था नए नए इन्वेस्टमेंट थीम्स में इन्वेस्ट करने का ऑप्शन दे रही है। इन इन्वेस्टमेंट थीम्स में पार्टिसिपेट करने के लिए म्यूचुअल फंड्स एक बेहतरीन ऑप्शन है। नए थीम्स जैसे टूरिज्म, एनर्जी, इनोवेशन, इन थीम्स में पार्टिसिपेट करने के लिए म्यूचुअल फंड स्कीम्स के NFOs एक बढ़िया ऑप्शन होते हैं। NFOs में इन्वेस्ट करने का एक और फायदा है Diversification. एनएफओ के माध्यम से म्यूचुअल फंड स्कीम में इन्वेस्ट करने से आपको एक डाइवर्सिफाइड portfolio बनाने का बेनिफिट मिलता है। जी हाँ, अगर आप एक मल्टी कैप फंड के एनएफओ में इन्वेस्ट करते हैं तो आप लार्ज कैप, मिड कैप और स्मॉल कैप के स्टॉक्स में इन्वेस्ट करते हैं, यानी आप एक डाइवर्सिफाइड portfolio बना लेते हैं। NFOs के इन्वेस्टर्स अलग अलग थीम्स, सेक्टर्स, मार्केट कैप्स और अपनी इन्वेस्टमेंट होराइजन के हिसाब से एक नई म्यूचुअल फंड स्कीम में इन्वेस्ट कर सकते हैं। एक और बेनिफिट है म्यूचुअल फंड मैनेजर्स की expertise. Existing mutual fund schemes के मुकाबले NFOs में फंड मैनेजर्स कई बार ऐसा portfolio क्रिएट करते हैं जो उनकी एग्जिस्टिंग स्कीम्स से ओवरलैप नहीं करता। इससे इन्वेस्टर्स को नई तरह की इन्वेस्टमेंट स्ट्रैटेजी और नए तरह के स्टॉक्स में इन्वेस्ट करने का फायदा होता है। NFOs closed ended mutual fund schemes के भी आते हैं। अब closed ended mutual fund scheme में क्यों इन्वेस्ट किया जाए? ऐसी म्यूचुअल फंड स्कीम जिसमें तीन साल, चार साल या पाँच साल का लॉक इन पीरियड हो। Closed ended mutual fund schemes में इन्वेस्ट करने का फायदा ये होता है कि इन्वेस्टर्स मार्केट के रोज की उथल पुथल से घबराकर पैसा विड्रॉ नहीं करते और क्योंकि वो लंबी अवधि तक इन्वेस्टेड रहते हैं उन्हें कंपाउंडिंग का बेनिफिट मिलता है। इसलिए इन्वेस्टर्स अपने portfolio में कंपाउंडिंग का बेनिफिट लेने के लिए और इन्वेस्टेड रहने के डिसिप्लिन के लिए closed ended mutual fund schemes के भी NFOs में इन्वेस्टमेंट्स के ऑप्शंस एक्सप्लोर कर सकते हैं। NFOs का एक फ़ायदा और है, आप सौ रुपये से लेकर पाँच सौ रुपये तक के मिनिमम अमाउंट से एक नई इन्वेस्टमेंट स्ट्रैटेजी या नए थीम में इन्वेस्ट कर कर उस म्यूचुअल फंड स्कीम के फंड मैनेजमेंट प्रोसेस में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। पर एनएफओ में इन्वेस्ट करने से पहले किन चीज़ों पर ध्यान दिया जाए? सबसे पहले ये देखा जाए जिस स्कीम का एनएफओ आया है क्या वो स्कीम आपके portfolio में ऑलरेडी एग्जिस्ट तो नहीं करती। बार बार एक ही थीम की म्यूचुअल फंड स्कीम्स के NFOs में इन्वेस्ट करना portfolio के अंडर परफॉर्मेंस का रीजन हो सकता है।
कई बार इन्वेस्टर्स NFOs में इसलिए भी इन्वेस्ट कर देते हैं क्योंकि एनएवी दस रुपए की मिल रही है। दस रुपए की एनएवी रीजन नहीं होना चाहिए किसी म्यूचुअल फंड स्कीम में इन्वेस्ट करने का। NFOs के बारे में जानकारी के लिए क्या किसी म्यूचुअल फंड स्कीम का एनएफओ आपके पोर्टफोलियो के लिए है सही, आज ही एक जेड फंड सलाहकार से बात करें। डाउनलोड करें ZFunds app. ZFunds, जहां है आपकी इन्वेस्टमेंट्स सही और आसान।
Mutual fund investments are subject to market risks. Read all scheme related documents carefully.